हे हेलो welcome दोस्तों, स्वागत करता हूँ फिर से आप सबको अपने इस चैनल में। तो गाइस इस वीडियो के अंदर हम डिटेल्स में डिस्कस करेंगे BITCOIN के बारे में, साथ ही में हम यहाँ पर डिटेल्स में बात करेंगे SHIBA INU COIN के बारे में, उसके साथ ही हम यहाँ पर डिटेल्स में बात करेंगे DOGE COIN के बारे में। तो इन शॉर्ट मैं शिबा एंड डॉज के ऊपर डिटेल्स में यहाँ पर डिस्कस करूंगा और बात करूंगा यहाँ पर एक्जैक्टली शिबा एंड डॉज का प्राइस जो है आने वाले टाइम में आपको कौन से लेवल तक देखने को मिल सकता है। तो ये सब चीज़ों के ऊपर पूरा डिटेल्स में अगर आपको जानना है तो फिर आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक जरूर से देख सकते हो। बाकी अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो, मेक श्योर अपना ऑलरेडी चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करना चाहते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल दिया है, वहां से जाके आप जरूर से देख भी सकते हो, ठीक है। तो अभी इस टाइम पे देखोगे तो SHIBA INU COIN का प्राइस हमें इस टाइम पे बाइनेंस फ्यूचर के अंदर में देख रहे हो, तो बाइनेंस फ्यूचर में क्वांटिटी यहाँ पर 9.6 मिलियन यूएसडीटी में SHIBA INU COIN को बाई किया गया था, ठीक है। अगर आप एट अ सेम टाइम देखोगे तो यहाँ पर 11 मिलियन यूएसडीटी में यहाँ पर SHIBA INU COIN को सेल भी किया गया है। तो एग्जैक्टली यहाँ पर सेलिंग प्रेशर फ्यूचर के अंदर क्यों आ रहा है उसके ऊपर डिटेल्स में हम चार्ट के थ्रू जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं BITCOIN के बारे में। तो BITCOIN के अभी इस टाइम पे प्राइस को देखोगे तो BITCOIN के प्राइस के लिए यहाँ पर सबसे पहले तो हमारा जो प्राइस के लिए रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा था वो इसी जोन से हमें BITCOIN के प्राइस के अंदर रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा था, जो कि था यहाँ पर 24,800 के आसपास। लेकिन अगर आप देखोगे तो प्राइस ने यहाँ से जब प्राइस को एक रेजिस्टेंस देखने को मिला प्राइस के अंदर, उसके बाद प्राइस में हमें एक कंसोलिडेशन देखने को मिला, लाइक कुछ इस तरीके से जो हमें प्राइस के अंदर एक कंसोलिडेशन देखने को मिला। सबसे पहले तो यहाँ से एक रेजिस्टेंस देखने को मिला, आफ्टर that हमें प्राइस के अंदर एक कंसोलिडेशन देखने को मिला और प्राइस ने यहाँ पर अपना सपोर्ट लिया और ये जो सपोर्ट था इसी सपोर्ट से हमें प्राइस के अंदर फिर से अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला एंड यहाँ पर BITCOIN के प्राइस के अंदर हमें फिर से इसी जोन से एक रेजिस्टेंस देखने को मिला एंड आफ्टर that हमें प्राइस के अंदर और भी थोड़ा कंसोलिडेशन देखने को मिला। अभी इस टाइम पे देखोगे तो हमें जो है BITCOIN का प्राइस समवेयर अराउंड 24,900 के आसपास देखने को मिल रहा है। इन शॉर्ट BITCOIN ने इस जोन को जो है ऑलरेडी ब्रेक कर दिया है, ठीक है। तो क्या ये जो जोन ब्रेक BITCOIN ने किया क्या है, क्या ये सस्टेनेबल हो सकता है या नहीं, तो उसके ऊपर डिटेल्स में डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले अगर आप देखोगे तो BITCOIN ने यहाँ पर ये जो जोन है इस जोन को ब्रेक किया है, एक ही कैंडल के साथ यहाँ पर हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट यही होगा कि BITCOIN अगर यहाँ पर ये जो जोन है इसी जोन के ऊपर यहाँ पर अपना सपोर्ट बना ले और यहाँ से प्राइस के अंदर हमें थोड़ा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिले एंड आफ्टर that अगर बीटीसी बार बार इसी सपोर्ट के आसपास अपना सपोर्ट सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से हमें BITCOIN के प्राइस 28,000 30,000 वाला जो जोन है इसी जोन के आसपास इजीली देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो जोन्स लाइक 28,000, 27,000 एंड 30,000 के आसपास जो हमें प्राइस देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ पर BITCOIN को अभी इस टाइम पे जो प्राइस यहाँ पर ऊपर गया है एक ही कैंडल के साथ, जब भी प्राइस एक ही कैंडल के साथ ऊपर जाता है तो वो प्राइस जो है यहाँ पर होल्ड नहीं कर पाता है, इन शॉर्ट वो प्राइस सस्टेन नहीं कर पाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ओरिजिनल एक ब्रेकआउट देखना पड़ेगा, लाइक यहाँ पर प्राइस ने सपोर्ट लिया और उसके बाद हमें जो है हमें एक कंफर्मेशन मिल जाएगा कि एग्जैक्टली BITCOIN के प्राइस जो है और भी ऊपर हमें जाता हुआ दिख सकता है, ठीक है। I guess आपको यहाँ पर BITCOIN के बारे में डिटेल्स में समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली BITCOIN के प्राइस के अंदर नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है। बाकी जो भी होगा वो आपको हमारे टेलीग्राम एंड यूट्यूब चैनल के अंदर भी जरूर से देखने को मिल जाएगा, ठीक है।
तो चलिए यहाँ पर हम डिटेल्स में डिस्कस कर लेते हैं SHIBA INU COIN के बारे में। तो आप में से बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी SHIBA INU COIN के अंदर एंट्री भी लेकर रखा होगा, या फिर अभी इस टाइम पे आप अगर आप एंट्री लेने का सोच रहे हो तो एग्जैक्टली अभी इस टाइम पे क्या आप एंट्री ले सकते हो या नहीं, उसके ऊपर डिटेल्स में यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर देखोगे मैंने बाइनेंस फ्यूचर के अंदर आपको दिखाया था कि इलेवन मिलियन के आसपास SHIBA INU COIN का सेलिंग हमें देखने को मिला था। यहाँ पर देखोगे 11.1 मिलियन का सेलिंग देखने को मिला एंड 9.8 मिलियन का हमें जो है यहाँ पर बाइंग देखने को मिला। तो अभी इन शॉर्ट मैं आपको आपको कहूँ तो यहाँ पर जो बायर्स है वो अभी इस टाइम पे मार्केट के ऊपर डोमिनेट नहीं कर पा रहे एज कंपेयर टू सेलर्स। तो सेलर्स ज़्यादा सेल कर रहे हैं, जिसके कारण अभी इस टाइम पे हमें प्राइस के अंदर भी डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। तो ओवर द टाइम क्या हो सकता है, जब भी यहाँ पर सेलर्स अगर ज़्यादा सेल करेंगे फ्यूचर के अंदर हो या फिर स्पॉट के अंदर हो, तो ज़्यादातर हमें जो है यहाँ पर प्राइस के अंदर डाउनफॉल ही देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर अभी इस टाइम पे इतना जल्दी प्राइस के अंदर हमें उतना डाउनफॉल देखने को नहीं मिलेगा। मेरे हिसाब से प्राइस जो है zero point four time zero one double four के आसपास ये जो जोन है, इसी जोन के आसपास प्राइस सस्टेन करने की कोशिश करेगा। अगर प्राइस यहाँ पर सस्टेन नहीं हो पाता है तो हमें प्राइस के अंदर एक डाउनफॉल देखने को मिलेगा। लाइक हमें जो है zero point four time zero one three वाला जो जोन है, इसी जोन के आसपास जो है SHIBA INU COIN का प्राइस देखने को मिलेगा। तो लेकिन अभी इस टाइम पे क्या है कि एक्जैक्टली डिपेंड करेगा BITCOIN के प्राइस के ऊपर। अगर BITCOIN के प्राइस के ऊपर हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा डाउनफॉल देखने को मिलती है, लाइक BITCOIN के प्राइस फिर से हमें जो है यहाँ पर हमारा मेजर सपोर्ट के ऊपर देखने को मिलता है, तो इन that case हमें शिबा के प्राइस के अंदर भी डाउनफॉल देखने को मिलेगा। तो शिबा का ये जो चार्ट है ये हमने ऑलरेडी आपके साथ एक बार डिस्कस भी करके रखा हुआ था। इस चार्ट को जाके जो है आप जरूर से देख भी सकते हो, जहाँ पर वीडियो में हमने बोला था कि यहाँ पर एक चैनल के अंदर प्राइस मूव कर रहा है, जब भी ये चैनल का ब्रेकआउट होगा तो हमें प्राइस के अंदर एक अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिलेगा। तो एग्जैक्टली हमें जो है यहाँ पर एक मूवमेंट देखने को मिला है, ठीक है। तो I guess आपको यहाँ पर SHIBA INU COIN के बारे में समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली SHIBA INU COIN के प्राइस के अंदर क्या हो सकता है। लेकिन अभी इस टाइम पे देखोगे बहुत सारे ऐसे न्यूज़ेस आपको देखने को मिल जाएंगे SHIBA INU COIN को लेकर, जिनका यही कहना है कि आने वाले टाइम में SHIBA INU COIN यहाँ पर टू जीरो यानी कि zero point four time zero two zero के आसपास भी जा सकता है। लेकिन अभी इस टाइम पे मार्केट की कंडीशन कुछ ऐसा नहीं है जिसके कारण प्राइस टू जीरो के आसपास चला जाए। तो मेरे हिसाब से जितने भी लोगों ने यहाँ पर एंट्री लिया होगा तो अभी इस टाइम पे एटलीस्ट आपका जो भी प्रॉफिट हो रहा है उन प्रॉफिट को आप बुक कर सकते हो, और बाकी जो भी आपका यहाँ पर इन्वेस्टेड अमाउंट है उन अमाउंट्स के साथ जो है आप होल्ड भी कर सकते हो अगर आप होल्ड करना चाहते हो तो, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम डिटेल्स में डिस्कस कर लेते हैं हमारा जो नेक्स्ट ऑल्ट कॉइन उसके बारे में। तो DOGE COIN को लेकर भी हमने यहाँ पर मल्टीपल टाइम्स डिस्कस भी करके रखा हुआ है, और DOGE COIN को अगर आप देखोगे ना तो DOGE COIN को लेकर भी बहुत सारे आए दिन हमें न्यूज़ेस एंड अपडेट्स देखने को मिल जाते हैं, तो जिसके कारण हो सकता है कि DOGE COIN के प्राइस के अंदर भी हमें थोड़ा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिले। लाइक DOGE COIN के प्राइस के अंदर भी हमें एक रेजिस्टेंस देखने को मिला, और अभी इस टाइम पे DOGE COIN हमें देखने को मिल रहा है, उसका जो यहाँ पर एक मेजर सपोर्ट हो सकता है ये जो जोन, इस जोन के आसपास अगर DOGE COIN अपना सपोर्ट सस्टेन नहीं कर पाएगा तो डॉज का प्राइस हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो डॉज के प्राइस के अंदर क्या मूवमेंट हो सकता है वो मैं आपको डिटेल्स में बता देता हूँ। लाइक डॉज अगर इसको ब्रेक करता है, ब्रेक करने के बाद हमें अगर प्राइस यहाँ पर देखने को मिलता है तो यहाँ से प्राइस फिर से इस जोन को रीगेन करने की कोशिश करेगा, एंड आफ्टर that हमें प्राइस के अंदर एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। आफ्टर that हमें प्राइस जो है कुछ इस तरीके से जो है सबसे पहले हमें यहाँ पर zero point zero seven फोर डबल जीरो के आसपास देखने को मिलेगा। एंड आफ्टर दैट हमें प्राइस जो है इसी जोन के आसपास भी देखने को मिल सकता है, जो कि होगा zero point zero seven two eight four के आसपास, ठीक है। तो Doge coin and Shiba Inu coin को लेकर मैं आपको यही बोलूंगा कि प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट को जरूर से बुक करो। बाकी अगर आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहे हो या फिर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हो तो फिर आप जरूर से कर सकते हो, लेकिन प्रॉफिट को आप जरूर से बुक भी कर सकते हो, ठीक है। तो I guess आपको यहाँ पर डिटेल्स में समझ में आ रहा होगा कि exactly Shiba Inu and Doge coin के प्राइस के अंदर एग्जैक्टली क्या हो रहा है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं हमारा जो नेक्स्ट ऑल्ट कॉइन है उसके बारे में। तो बात कर लेते हैं यहाँ पर पोल्का डॉट के बारे में। तो पोल्का डॉट के प्राइस को देखोगे तो प्राइस के अंदर भी हमें थोड़ा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला है। तो अभी एग्जैक्टली पोल्का डॉट का प्राइस हमें 9.52 के आसपास देखने को मिला है। तो यहाँ से पोल्का डॉट को लेकर मैं आपको यही बोलूंगा कि पोल्का डॉट का प्राइस जो हमें यहाँ पर वन जीरो यानी कि टेन डॉलर के आसपास जो हमें पोल्का डॉट के प्राइस आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो I guess आपको यहाँ पर वीडियो के अंदर डिटेल्स में सब कुछ समझ में आ गया होगा। बाकी कोई भी डाउट या फिर कंफ्यूजन होगा कमेंट सेक्शन के अंदर भी जरूर से बता सकते हो। और मिलेंगे नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।